तो यहाँ पर मैं अपने दूसरे वाले वोटसेप से इस वाले वोटसेप पर मैं मैंसेज भेद देता हूँ तो यहाँ पर हमने मैंसेज भेद दिया तो यहाँ पर आपने सुना यह जो मैंसेज है जिसकी तरफ से आया उसका नाम भी मुझे बोलके बताया और उस message में जो लिखा था वो भी मुझे मेरे WhatsApp ने पढ़के सुना दिया तो इस तरह की setting अगर आप उपने WhatsApp में करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखते रहे हैं दोस्तों ये जो setting है इस setting में आप दो setting कर सकते हैं पहला setting दोस्तों जिसकी तरह से message आएगा सिर्फ उसी का नाम आपको पढ़के सुनाएगा और दूसरे setting में अगर आप चाहते हैं कि आपको message भी पढ़के सुनाए तो नाम के साथ आपको message भी पढ़के सुनाने वाला है तो ऐसे में अगर आप जाना चाहते हैं कौन सी सैटिंग है कैसे सैटिंग आप अपने वोटसेप में कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको ये सैटिंग करके दिखा देता हूं बता देता हूं कि कैसे ये जो सैटिंग है आप अपने वोटसेप में कर सकते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से विले सबसे पहले अगर आपने हमारे से विडियो को लाइक नहीं किया तो आपको विडियो को लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है पगल में आप सुभी को इसके घंटी को पर क्लिक करके और आप सुभी को सैट कर लेना है इस वीडि पैसामने वाले बंदे का नाम भी आपको पढ़के सुनाएगा साथ ही में उस मैसेज में जो भी लिखा है वो भी आपको पढ़के बता देगा तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे यह जो सैटिंग है आप अपने वोट्सेप में कर सकते हैं तो उस्तों यह जो इस ट्रिकों करने के लिए आप सभी को छोटी से application को डाउनलोड कर लेना है मातर 2MB के application है लेकिन application काफी कमाल की है अब इस application का link आपको वीडियो के description में सबसे उपर मिल जाएगा तो link के उपर click करके आप सभी को इस application को अपने phone में download कर लेना है अब download करके जैसे आप application open करेंग इस भी भासा में भेजते हैं तो यहाँ पर आपको अपनी language को select कर लेना है तो यहाँ पर मैं Hindi India को select कर लेता हूँ इसके बाद आपको next के उपर click कर देना है अब जैसे आप next के उपर click करेंगे तो यहाँ पर आपको set कर देना है अब set करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप सबी को यह देख लेना यहाँ पर यह on है फिर off है अगर off होगा तो यहाँ पर आप सबी को से on कर देना है अब यहाँ पर जैसी आप on करेंगे तो यहाँ पर आपको दो setting करनी है अब अगर आप चाहते हैं कि आपके WhatsApp पे जिसका भी मैसेज आए आपका WhatsApp उसका नाम बोलके बताए तो यहाँ पर आपको यह जो same SMS को आपको on रखना ठीक है और अगर आप यह भी चाहते हैं कि नाम के साथ आपको message भी पढ़के सुनाए तो यह जो same message है इसको भी आपको on कर देना है अगर आप नहीं WhatsApp पे जिसका भी message आएगा तो यहाँ पर आप सुन सकते हैं इसी तरीके से आपका भी जो WhatsApp है सामने वाले बंदे का नाम भी आपको बता देगा साथ ही में दोस्तों उस message में क्या लिखा है वो भी आपको पढ़के सुना देगा तो काफी कमाल की WhatsApp ट्रीक है एक बार आपसे यूज करके देखिए आपके सारे दोस्ते सुनके पूरी तरक से चौकने वाले हैं